हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर में खुश होंगे, सुरक्षित होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी मैं अपने घर की पौड़ियों के पास ही बैठी हूँ क्योंकि हम जा रहे थे घूमने के लिए। मेरी व्हाट्सएप ग्रुप की जो लड़कियाँ हैं तो उनके साथ मैं घूमने जा रही थी। जहाँ उन्होंने मुझे बुलाया था वहाँ मैं फिर चली गई थी सड़क में। वहीं गाड़ी आई थी, वहीं से बैठी थी। तो मैं देख रही थी ट्रेन जा रही थी तो उसकी मैंने थोड़ी सी वीडियो की क्लिप ली है। तो वो मैं डाल रही थी, यहाँ वेट कर रही थी गाड़ी का। तो फ्रेंड्स, फिर जब मैं गाड़ी आ गई थी तो मैं गाड़ी में बैठ के सिर्फ हम सात आठ लड़कियाँ थी और फिर हम पहुँच गए सीधा चायल से सात आठ किलोमीटर। ये हिमाचल प्रदेश में है और बहुत ही अच्छा हिल स्टेशन है चायल। तो वहाँ के लिए हम गए थे और ये स्टोन टेंपल चायल है। ये चायल से सात आठ किलोमीटर की दूरी पे है, शिमला रोड पे। तो बहुत ही प्यारा हाँ मंदिर है ये। और ये देखो कैसे कैसे बनाया हुआ, पाइप जैसी ली हुई है तो और ये है लोहे की तारे जैसी है। बहुत ही अच्छा बना हुआ था और इसका रास्ता देखो कितना अच्छा बनाया हुआ, राउंड राउंड से स्टेप बनाए हुए जाने के लिए। इतने प्यारा व्यू था यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे यहाँ जाके। और फिर अंदर जैसे हम जाते हैं, फर्स्ट फर्स्ट स्टेप पे हमें एक दीवार पे, स्टोन वाली दीवार पे एक प्यारा सा मिरर लगा हुआ था, जिसमें सभी अपनी, अपने आप को देखकर अंदर जा रहे थे और मेरे साथ वाली सभी जाने लगी हुई थी आगे। और कभी-कभी ऐसा मौका मिलता है हमें कहीं एक साथ घूमने के लिए। काफ़ी टाइम बाद में ऐसी लड़कियों के साथ कहीं घूमने गई तो अच्छा लगा। तो मैंने इसकी आवाज़ बंद कर दी थी क्योंकि देखो हम किसी की बात को पब्लिक में नहीं ला सकते हैं। वो आपस में गप्पे भी मार रही थी तो बातें भी कर रही थी, तो मैंने इसको म्यूट कर दिया था, तो ओवर वॉइस कर रही हूँ। तो कितने अच्छे अच्छे इसमें गोल गोल स्टेप बना रखे हैं चलने के लिए, बहुत ही प्यारा है यहाँ से जाने के लिए, अंदर के लिए बहुत प्यारा मंदिर बनाया हुआ यहाँ स्टोन का ये। और बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ जाकर। ये कीवी लगाई हुई चारों तरफ को, कीवी का पौधे हैं जो फ्रूट कीवी होता है। और यहाँ अभी बन रहा है ये, अभी पूरा पूरी तरह बना नहीं हुआ, अभी बन रहा है ये, पर लोग फिर भी इसको देखने के लिए दूर दूर से आते रहते हैं।
और जो जिन्होंने ये मंदिर बनाया है, वो अकेले इंसान है, अकेले नहीं इसमें काम करते हैं और अकेले ही बनाते रहते हैं। पर वो हमें मिली नहीं, अपने घर पे थे तो हम नहीं मिल पाए जिन्होंने ये मंदिर बनाया हुआ है। उन्होंने मेहनत कितनी प्यारी है, बहुत ही अच्छा लगा मुझे यहाँ जाकर। और ये मंदिर शिव भोले का है। यहाँ पे शिव जी भगवान की मूर्ति बनाई हुई है, ये पौड़ियाँ ऊपर जाने के लिए और ऊपर मूर्ति बनाई गई है। यहाँ पे ऊपर लड़कियाँ मत्था टेक रही थी तो उतनी देर को मैंने यहाँ का चारों तरफ़ का थोड़ा सा व्यू ले रही थी मैं, वीडियो बना रही थी तो कितना प्यारा लग रहा है चारों तरफ़ को, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे यहाँ जाके। और यहाँ पे एक तो ठंड भी होती है और ऊपर से इतनी अच्छी धूप भी लगी हुई थी। मतलब ये देखिए, बहुत ही प्यारा मंदिर था ये। शिव जी भगवान की मूर्ति बनाई है। ये सारे सीमेंट और पत्थर से बनाया गया है ये। और चारों तरफ़ का व्यू ऐसा है, यहाँ से शिमला भी दिखाई देता है। बहुत ही प्यारी लोकेशन है यहाँ की, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और फ्रेंड्स, आप सभी भी यहाँ पे जा सकते हैं। और ये शिमला दिखाई दे रहा था। आप सोलन आ सकते हैं, चंडीगढ़ से सोलन सोलन से कंडाघाट और कंडाघाट से चायल और चायल से यहाँ स्टोन मंदिर, बहुत ही प्यारा मंदिर है। वो पंडित जी हमें मिले नहीं, वो घर पे थे। और यहाँ पे एक शिव जी भगवान का मंदिर यहाँ और बनाया हुआ था, जहाँ पे हम शिव जी की पूजा कर सकते हैं, सारा कुछ यहाँ पे था। बहुत अच्छी अच्छी मूर्तियाँ भी बनाई हुई थी यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और ये स्टोन का ही एक मतलब दान पात्र बनाया हुआ था।
वॉइस कट करनी पड़ेगी इसमें।
फ्रेंड्स, आप सभी मुझे बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो यहाँ पे एक वीरभद्र के नाम मतलब एक गुफा बनाई गई है, जिसमें अंदर जाना में बहुत डर लग रहा था क्योंकि इसमें अंदर लाइट नहीं है।
मेरे नहीं जाना भाई।
तो फ़ोन की लाइट जला के हम अंदर जा रही थी तो मैं बहुत घबरा रही थी। मुझे हँसी भी आ रही थी और डर भी लग रहा था। और अंदर जाके हमें एक मूर्ति दिखाई दी। तो आप भी उस मूर्ति को देखें और क्या लग रहा है आपको। एक एक सिर्फ़ मूर्ति पत्थर से ही बनाई गई है और देखो एक कलाकारी है, कैसे कैसे तरीके से मूर्ति बनाई गई है। सिर्फ़ ये एक ऐसे ही है दिखाने के लिए और फिर हम वापस आ गए थे। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना जी। मनोरंजन के लिए वो मूर्ति बनाई गई थी, बस ऐसे दिखाने के लिए जी।